हेलो, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल होम स्टॉप में। आज हम बना रहे हैं chocolate Bowl rabdi और चलिए बनाते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है हाफ़ लीटर गाय का दूध। हाफ़ लीटर गाय का दूध लिया है। अब हम इसको कट करेंगे और गैस पे रखेंगे इसको rabdi बनाने के लिए। rabdi बनने में लगभग एक घंटा लग जाएगा। तो इसको हम गैस पे ही छोड़ देते हैं, बनाते हैं chocolate Bowl. देखिए यहाँ पे मैंने चॉकलेट और बटर को मेल्ट करके रखा है। अब इसको मैं मिक्स करूँगी। अच्छे से इसको मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करना है इसको ताकि जब हम इसको ग्लास में डालेंगे वो अच्छे से घूम सके और जैसे ग्लास का शेप बन सके। देखिए ये रेडी है। अब हम ग्लास में डालेंगे, पेपर ग्लास में। अच्छे से चारों तरफ़ कोट होनी चाहिए, नहीं तो जब हम इसके अंदर rabdi डालेंगे तो वो फट के बाहर आ जाएगा। इसको एक थिक लेयर, एक मोटा लेयर करना है। अच्छे से चारों तरफ़ घुमाएँगे। देखिए ये रेडी है। अब हम इसको फ्रीजर में आधे घंटे के लिए छोड़ेंगे, यानी जब तक वो सेट हो जाए। देखिए हमारा मिल्क भी बहुत ज़्यादा थिक हो गया है और थोड़ी देर रखेंगे इसको तो ये रेडी हो जाएगा। देखिए rabdi बन के रेडी हो चुका है। अब मैं डालूँगी यहाँ पे चीनी। चीनी मैंने सिर्फ यहाँ पे एक चम्मच ही लिया है। आप चाहें तो आपके हिसाब से, मतलब स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुटी हुई इलायची लिया है, वो डाल देंगे। हमारा rabdi बन के रेडी हो गया। देखिए रेडी है हमारा rabdi. अब ये ग्लास को लेंगे, ये सेट हो चुका है, इसको हम कट करेंगे। देखिए बहुत सुंदर से ये बना है ना, बहुत अच्छे शेप में आया है ये। प्लेट में निकाल देते हैं, बहुत सुंदर है।
इसको मैं थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी चॉकलेट सिरप के साथ। अब इसके ऊपर हम rabdi डालेंगे। मैं यहाँ पे दो चम्मच rabdi डाल रही हूँ, क्योंकि मेरा ग्लास बहुत ही छोटा बना है इसीलिए। और ज़्यादा डालने से ये फट के बाहर आ जाएगा। मैं यहाँ पे कुटी हुई बादाम लिया हूँ, आलमंड। आप चाहें तो पिस्ताचियो भी यूज़ कर सकते हैं, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। देखिए रेडी है। पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।